तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मजेदार एपिसोड में, क्योंकि आप हमारे कंट्री वाले पॉडकास्ट बहुत पसंद करते हो जहां पर हम अलग-अलग कंट्रीज के कल्चर को, लाइफ को डिस्कस करते हैं। उसी लिए आज हमारे साथ मौजूद है Jai Kumar Jain सर, जो कि Canada के बारे में हमें इंसाइट्स देंगे, क्योंकि Canada one of the most favourite destinations है for Indians, not only to travel but settle होने के लिए भी, पढ़ने के लिए भी बहुत सारे लोग Canada जाते हैं। तो जय सर के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं, ये एक लाइसेंस्ड और ऑथराइज्ड पर्सन है, कंसल्टेंट है, गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड पर्सन है, जो इमिग्रेशन को, सारे प्रोसेस को सॉर्ट करते हैं लोगों के लिए और, अ, लीगली इलीगली जिस भी तरीके से लोग इनके पास पहुंचते हैं, ये उनकी हेल्प करते हैं, उनको सही गाइडेंस देते हैं, उनको सही लोगों से कनेक्ट करते हैं कि कैसे वो Canada में प्रॉपर तरीके से अपनी लाइफ सेट कर सकते हैं, वहाँ पर क्या उनका केस अप्रूव होगा या नहीं होगा, उनको प्रॉपर गाइडेंस देते हैं। तो sir welcome.
Thank you, thank you, thank you so much.
Welcome sir, स्वागत है आपका।
सर मैं चाहता हूँ आप थोड़ा सा अपने काम के बारे में ऑडियंस को खुद बताओ।
Uh, hi guys, my name is Jay Kumar. I am from Toronto. I'm an IRCC. I am also an IRB. We are, um, we are trained. हम लोग इस तरह से हमें ट्रेनिंग हमारी दी गई है कि हम किसी भी इमिग्रेशन मैटर्स को प्रॉपर समझ के, क्लाइंटों की जो प्रॉब्लम्स है उसको प्रॉपर नेविगेट करके क्लाइंट को बेस्ट ऑप्शंस जो उनके हैं इन टर्म्स ऑफ कि वो his lost, वो लॉस्ट हो गया है अपनी जर्नी में, we guide them, we guide them in a way जहाँ पे उसको और आगे डिफिकल्टी ना हो। वो ऑलरेडी बहुत परेशान है, so we help them to get this process easy करने के लिए हम उसकी लाइफ को रास्ता बताते हैं। We help them to do the paper work in a way जहाँ पे Canada की immigration they don't get them, उनको ऐसा ना लगे कि ये हमारे लिए एक प्रॉब्लम है, उनको ये लगे कि ये बंदा एक प्रॉब्लम से आया है, इसकी हम हेल्प करें। And that is why we are here, we, we in Toronto, we are supporting our community, we are supporting every Indian, every individual जो भी हमारे पास आता है, we help them. So that is what my, my practice is.
Sir बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप, और बहुत सारे लोगों का आजकल सर सपना सा हो गया है कि इंडिया के बाहर सेटल होना है। तो सबसे पहले इसी से शुरू करते हैं कि what is the right age, या कौन से लोगों को बाहर की ज़िंदगी सोचनी चाहिए, टारगेट करनी चाहिए?
Uh, मेरी अपनी सोच है कि Canada एक ऐसी कंट्री है जो हर इंडिविजुअल को, whether he is a youngster, whether he is, वो अपनी 50 की एज पे भी है, he is welcome. Canada is a country जो हर एजेस को welcome करती है, हर रिलीजन को, हर कल्चर को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। And that is why we Canadians we promote multicultural country. Canada is one of the country जो मल्टीकल्चरल कंट्रीज को ही प्रमोट ज़्यादा करती है।
अच्छा।
जी।
तो सर जैसे आजकल ये हो गया है कि थोड़ा सा काम करके यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस लेके Canada जाना चाहिए, या फिर जो यंग कपल्स होते हैं जिनकी शादी हुई होती है उनको जाना चाहिए ताकि वो वहाँ काम कर पाएँ। मतलब कैसे आप गाइड करोगे हमारी ऑडियंस को, कब वो सोचे कि बाहर सेटल होना है?
Very good question and this ये बहुत अच्छी बात है कि जो बंदे ने अपनी लाइफ में इंडिया के अंदर या किसी भी कंट्री में उसने अपना एक्सपीरियंस गेन किया है, Canada is looking for that experience कि आप अगर बाहर से एनीबडी एंटरप्रेन्योर है या पायलट है या कुछ भी करता हो, who has that skill, Canada is looking for that skill. Canada को वो स्किल चाहिए और वो जेन्युइन स्किल चाहिए जिसमें कि वो Canada की इकोनॉमी में आके, Canada के पढ़ाई करके, Canada के गवर्नमेंट के लॉज के अकॉर्डिंग वो वहाँ वर्क परमिट ले और उसके बाद अपना पीआर का जो उसका राउट है उसको मैनेज करे।
मतलब एज मैटर नहीं करती यहाँ।
Age is never a problem for Canada. Canada में एज की कोई प्रॉब्लम नहीं है एंड बस ये है कि कम एज में वो थोड़ा ईजी हो जाता है, otherwise Canada is welcoming all the ages, कोई भी एज हो, we guys are welcoming.
पर सर अगर कोई ऐसा बंदा है जिसके पास ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, सिर्फ जॉब करी है या फिर वो भी नहीं करी, still he wants to settle in Canada and he has money, ये प्लस पॉइंट है उसके पास, तो उसके लिए आसान है सेटल होना फिर भी?
Uh, मैं ये बोल सकता हूँ कि थोड़ा सा उसको टफ होगा क्योंकि Canada is looking for, Canada को वो बंदे चाहिए जो अपने आप में नेचुरल हो, जिनके पास अपनी स्किल हो और वो कैनेडियन गवर्नमेंट या कैनेडियन इकोनॉमी पे एक वेट ना बने, वो बोझ ना बने। सो पर्सनली मेरे पास आते हैं, मेरे पास बहुत क्लाइंट्स आते हैं, those who are not even grade twelve, जो जिन्होंने बारहवीं भी नहीं की है, जिन्होंने लेबर की जॉब की है, उनके पास पैसा है, बट it gets hard क्योंकि Canadian government wants to have people, उनको वो बंदे चाहिए जो उन पे बोझ ना बने, and no country wants to to get those people.
Hmm. Sir थोड़े केसेस समझते हैं आपके कि आपकी दिनचर्या कैसी रहती है, कैसे लोगों से आप डील करते हो। बहुत सारा आजकल इंडिया में एक पॉपुलर टर्म हमने बहुत अपने पॉडकास्ट में भी डिस्कस करा है, डोंकी रूट। इलीगल तरीक़ों से जाते हैं या फिर वहाँ जाकर बोलना होता है कि हमारी जान खतरे में है, मतलब। और आपके पास तो ऐसे केसेस आते ही हैं क्योंकि ऐसा उन्हें यहाँ से भी सिखा के भेजा जाता है एजेंट्स के थ्रू। मतलब ये यूएस मेक्सिको वाले रूट पे ज़्यादा होता है, मुझे नहीं पता Canada के बारे में, बट ऐसा होता है कि आप वहाँ जाकर बोलो मेरी इंडिया में जान खतरे में है एंड एंड ऑल that. तो आप थोड़ा प्रोसेस बताओ कि आपके पास कोई ऐसे केसेस आते हैं, रिफ्यूजी केसेस या इलीगल केसेस, तो आप कैसे डील करते हो?
Well, मेरी मेरी जो एजुकेशन है Canada के अंदर, I am I am regulated and I have I have done an extra education for for IRB matters. हमारे सेक्शन में आता है कि हम रेफ्यूजीज हैंडल कर सकते हैं टिल द टिल जो भी फॉर्मेट है हम उसमें मैनेज कर सकते हैं।
Canada is one of the countries जो बहुत रेफ्यूजीज़ को इनटेक करता है एवरी ईयर, एंड Canada में जो बंदा लैंड कर जाए उसको वो लोग दे सी कि हाँ ठीक है, इस बंदे की प्रॉब्लम सुनो, which is a good thing. अगर आप अपनी कंट्री में हेल्प नहीं मांग पा रहे हो, अगर आप Canada पहुंच के अगर हेल्प मांग रहे हो, इट्स अ गुड थिंग कि आप उनको, वहाँ की गवर्नमेंट आपकी बात को सुन रही है, they are giving you value to your words. जजेस अपॉइंट होते हैं, we call it members over there, वो आपको फैसिलिटी देते हैं, वो आपको वर्क परमिट देते हैं, वो आपको रहने की जगह देते हैं, they give you free food and they listen to you. That is more important. आपकी बात सुनी जा रही है and I don't think it is wrong. हाँ, अगर कोई जेन्युइन रेफ्यूजी है जिनके साथ कोई नेचुरल प्रॉब्लम हुई है और आ रहा है Canada, Canada is welcoming them, everybody is welcome. जो अपने आप को जेन्युइन रेफ्यूजी बोलता है उसको Canada एक्सेप्ट करती है। And there is the life is a good life in Canada. अगर आप एक प्रॉब्लम की कंट्री से, प्रॉब्लम से आ रहे हो और आपने अपने आप को संभाला है वहाँ पे, Canada की गवर्नमेंट आपको संभाल रही है, they are giving you status of protected person and then a permanent resident, that's a good thing.
पर सर ये कितना लंबा प्रोसेस रहता है कि जैसे कोई रेफ्यूजी आया और कोर्ट में चला ट्रायल कुछ हुआ, तो वो कितना लंबा प्रोसेस रहता है कि जैसे डिसीजन जल्दी मिलता है या बाद में मिलता है?
Right, in my life मैंने, मैं, हम रेगुलर बेसिस पे रेफ्यूजीज़ करते हैं। मैं पंद्रह रेफ्यूजीज से पच्चीस रेफ्यूजी इन अ मंथ भी करता हूँ। Like we have a lot of refugees हम, एंड आई हैव सीन चार महीने से लेके चौबीस महीने में रेफ्यूजीज़ का काम हो जाता है, because I do maximum in Toronto region, जो हमारा टोरंटो रीजन है, हम रेफ्यूजी वहाँ करते हैं। एंड माई एंटायर टीम, क्योंकि मेरे पास टीम में डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स हैं, हम हर चीज़ को प्रॉपरली नेविगेट कराते हैं क्लाइंट को। जिस भी लैंग्वेज में क्लाइंट कंफर्टेबल है, क्लाइंट पंजाबी बोलता है, we have team who is assigned for him in Punjabi. कोई हिंदी बोलने वाले हैं, हरियाणा के भी हैं, पंजाब से भी हैं, हिंदी बोलते हैं, we have team for Hindi. कुछ क्लाइंट ऐसे हैं जो डिफरेंट कंट्रीज से आते हैं, वो इंग्लिश बोलते हैं, we have teams available in English. So हम प्रॉपरली क्लाइंट को सपोर्ट करते हैं और चार महीने से लेके चौबीस महीने के बीच में ये नियर अबाउट क्लियर हो जाता है।
बट सर मीनवाइल उनका जब ट्रायल चल रहा होता है तो उनका जो एक्सपेंसेस होता है या जो आप कह रहे हो सपोर्ट जो गवर्नमेंट करती है वो मिल रहा होता है उन्हें गवर्नमेंट से?
यस यस, गवर्नमेंट रेफ्यूजीज़ को एक अलग से एक वी कॉल इट बेनिफिट्स वो गवर्नमेंट ग्रांट करती है। अगर कोई बंदे के पास किसी का, किसी की बॉडली प्रॉब्लम है, मान लिया उसके आईज नहीं चल रही, उसके हाथ नहीं चल रहे, या उसको कोई, कोई फिजिकल प्रॉब्लम है, कोई, कोई मेडिकल इश्यूज है, everybody is entitled for a grant जो कि मंथली उसको मिलेगा six hundred dollars to eight hundred dollars के आसपास हर महीने मिलता है। Government is also giving them a house to live, good thing. Monthly passes मिलते हैं, फ्री फूड के कूपन्स मिलते हैं, तो there are lot of good things.
This is a independent house मिलता है या फिर कुछ कैंप वगैरह में रखते हैं, क्या कैसा होता है?
नहीं नहीं, गवर्नमेंट की तरफ से इंडिपेंडेंट हाउसेज, कॉन्डोज। अभी तो रिसेंटली हमने देखा कि बहुत रेफ्यूजीज़ को उन्होंने फाइव स्टार होटल्स में भी शिफ्ट किया, जब उनके पास, हाँ, जब फाइव स्टार होटल्स में भी दिए। And government is very much active in helping refugees a lot because यस, सी जेन्युइन है या नहीं है वो लास्ट में डिसाइड जज करता है।
but provided वो जेन्युइन है।
जज को Canada में हम लोग मेंबर्स बोलते हैं, it is a part of member who decides it. But every individual जो रेफ्यूजी बोल रहा है उसकी कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम हुई होगी, वो कहीं ना कहीं किसी प्रॉब्लम से होके आ रहा है। And we as a Canadian, हमें लगता है कि we are like soft heart, हम उसकी बात सुननी चाहिए। अगर बंदा एक रो के या अपनी प्रॉब्लम बता रहा है तो as a Canadian we should we should listen to him and give him that weightage कि हम कम से कम उसकी बात प्रॉपरली सुने। एंड जज को, जज भी इतने अच्छे होते हैं, they are so soft people, they understand your problem, they they want to see कि कहीं इस बच्चे के साथ कुछ गलत डिसीजन ना हो जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। I am not saying कि इंडिया की के जजेस और but Canadian जजेस they listen and they want to decide your case on the merits of the on the case कि बच्चा मुझे जो बता रहा है वो सच बता रहा है, अगर सच बता रहा है तो यस ही शुड लिव, वो वहाँ रहना चाहिए और उसको पीआर मिलनी चाहिए।
तो सर कैसे कैसे रीजंस होते हैं जो निगलेक्ट हो जाते हैं कि वो मना कर देते कि भी नहीं आप यहाँ नहीं रह सकते, और कितनी बार ऐसा हुआ है? और कोई केस ऐसा हुआ है कि किसी को वापस भेजना पड़ा हो?
हाँ, मेरे पास बहुत सारे केसेस आते हैं जहाँ पे आ, एक एक प्रॉब्लम Canada में क्या है कि आ, लोग कहीं कहे कहानी बातों दूसरे की बातों में सुन के पीछे पीछे चल लेते हैं। नहीं, you have to do your homework. आप अपना होमवर्क प्रॉपर करो, होमवर्क प्रॉपर इस तरह से करो कि आप go meet a consultant, go meet a lawyer, उसका रिव्यूज देखो, उसकी उसका उसकी डीलिंग देखो। ऐसे बहुत कंसल्टेंट हैं, मैं भी हूँ, मैं I work twenty four by seven, मेरी टीम है, हम लोग दिन रात काम करते हैं रेफ्यूजीज़ के लिए और हर एप्लीकेशंस के लिए करते हैं। हमारे पास कैसा भी क्लाइंट आ जाए, we give them time, we don't charge for consultancy, it's free of cost. हम कोई भी चार्ज नहीं करते। एक बार मिलना है, चार बार मिलना है, दस बार मिलना है, आओ, यस, हम लोग कोई चार्ज नहीं करते।
ये रेफ्यूजीज के लिए है।
नहीं, ये total any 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 kind of application, हम कोई भी क्लाइंट से मिलने का, अपॉइंटमेंट का कोई चार्ज नहीं करते, it's free of cost. And the good thing is कि हम लोग, हमारे पास क्लाइंट ज़्यादातर रेफरल आते हैं। रेफरल मतलब हमने जिनका काम कराया है वो सीधा बोलेगा सर के पास चले जाओ, sir is gonna handle it, and they know that I have dealt with him in a manner कि उसको कोई तकलीफ नहीं है, तभी वो मुझे रेफर कर रहा है।
एंड इस जिस जर्नी में हम लोग जो कॉस्टिंग भी जो प्राइस लेते हैं क्लाइंट से, जो भी फीस लेते हैं, वो इतना ईजी होता है कि क्लाइंट हमें दे सकता है। ये नहीं कि जी जैसे कई बार होता है कि जी इतने पैसे दे दो, नहीं, we we keep it very normal, जहां बंदा कमा कमा के हमें दे सके। तो ये चीज़ें थोड़ी सी हम लोग, that is why we we are growing and we are happy to serve our people and we are happy to be a part of this.
तो ये Basically one time नहीं है कि मिले, पैसा दिया और फिर काम हो गया, थोड़ा long term relationship build.
It's a long term relation, जहाँ साल डेढ़ साल में रेफ्यूजीज़ का काम चलता है and we are not leaving them behind. जब उसका काम हो भी जाता है ना, तो उसके बाद उसने फिर पीआर करानी है, फिर वो सिटीजनशिप कराता है, तो वो हम ही से कराता है, क्योंकि they know कि हमें सर को फ़ोन करना है और हमारा ग्रुप्स बने होते हैं और वो फिर हमें काम देते जाते हैं और उनका काम होते जाता है।
वाह सर, थोड़ा Canada को एज अ कंट्री समझते हैं। अभी बहुत सारी चीज़ें चल रही, न्यूज़ आती है Canada से रिलेटेड, क्योंकि हम सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव रहते हैं। तो मैं सोशल मीडिया पे जो Myth या रियलिटी हमें दिखती है, मैं आपसे क्विकली पूछता हूँ, आप बताना क्या सच है क्या नहीं। तो अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स का वीज़ा कैंसिल हो रहा था, बहुत सारों को वापस भेजा जा रहा था, वो प्रो, प्रोटेस्ट टाइप ऑफ कर रहे थे कि नहीं भेजना चाहिए। तो वो क्या मैटर था सर, क्या ओवर क्राउडिंग हो रही है वहाँ, क्या सीन है मतलब?
यस, रियलिटी is कि कुछ ज़्यादा ओवर क्राउडेड हो गया है, प्लस कुछ गलत एजेंट्स, कंसल्टेंट्स लोगों ने डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़्यादा fake fake documentation which is not good.
नकली कर दी।
हमारी इंडिया की भी वैल्यू कम हो रही थी। नाउ एक बार Canada ने जब वो चीज़ों को स्टॉप किया है तो पीपल हैव स्टार्टेड लर्निंग कि नहीं, हम Canada के साथ ये प्ले अराउंड नहीं कर सकते। And the good thing Canada ने अब किया है कि वो बोलते हैं कि सिर्फ ऐसे बंदे भेजो हमारे पास जो रियलिटी में पढ़ना चाहते हैं, पढ़ पढ़ना चाहते हैं, आए, हम पढ़ाएंगे आपको, पी वर्क परमिट देंगे, पीआर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, they are open, but not कि आप Canada कॉन्ट्रैक्ट पे आ रहे हो, आप एजेंट को लमसम पैसा दे के आ रहे हो और सिर्फ लैंड करना चाहते हो और उसके बाद आप छुप जाओ या काम करने लगो, that is not a good thing. हमारी कंट्री अभी बायलैटरल भी उतनी अच्छी नहीं है एंड we personally want कि बायलैटरल हमारी अच्छी हो ताकि दोनों कंट्रियां ग्रो करें, इंडिया Canada के बायलैटरल अच्छे हों।
तो सर अभी स्टूडेंट्स को भेज दिया है वापस या नहीं अभी भेजा है?
कुछ कुछ चीज़ें जो गलत हो गई हैं, Canada wants to clean it and India also don't want to, तो भेजेंगे इवेंचुअली। जो गलत राउट से आ रहे हैं, जिनको जो पढ़ना ही नहीं चाहते थे, जिनका स्टूडेंट वीज़ा बाय डिफ़ॉल्ट लगा दिया, एजेंट ने कुछ मिस्टेक कर दी या पैसे कमाने के चक्कर में लड़कों को Canada भेजा, विच इज़ नॉट गुड, तो वो भेजेंगे भेजेंगे वापस, क्योंकि Canada के लॉज लॉ के अंदर ऐसा है कि आप झूठ बोल के झूठ बोल के आप कुछ नहीं कर सकते। आप सच बोल के करो, they will understand it, लेकिन झूठ बोल के नहीं।
अच्छा सर, बहुत से लोग हैं जो बहुत इंडियंस हैं वो मेजरली Canada जाते हैं और भी कंट्री से लोग Canada ही आते हैं, तो ऐसा क्यों है कि अ, मतलब अ, हर जगह से लोग Canada ही माइग्रेशन कर रहे हैं, ऐसा क्यों होता है?
राइट, Canada माइग्रेट करने का The good reason about Canada is कि वो आपकी वैल्यू करती है, हेल्थ सिस्टम बहुत अच्छा है, आपकी पढ़ाई के बाद आपको जॉब्स मिलती है, ठीक है, क्वालिटी ऑफ लाइफ है, आपको डर के नहीं जीना वहाँ पे। And then they give you opportunity to grow. आप जो आप पुराने बंदे देख लो, आप जगमीत सिंह देख लो, इंडिया से गए हुए हैं, ही इज़, वो टक्कर देते हैं वो जस्टिन ट्रूडो को, लाइक ही इज़ सो. हमारे इंडियन लोग ही इतने सारे एमपीज हैं, तो Canada के अंदर बहुत पोटेंशियल है for growth. And that is why जो बंदे जा रहे हैं, हम लोग इंडियन लोग बहुत मेहनती हैं, we work twenty four by seven. So मेहनती बंदे की हर जगह वैल्यू होनी चाहिए and Canada values that. So education अगर आप कर रहे हो वहाँ पे, that is always help you. आप किसी भी कंट्री में अगर आप Canada में पढ़ाई करते हो, जो कैनेडियन एजुकेशन है वो हमेशा आपको रीपे करेगा ही करेगा। आप वहाँ पढ़ रहे हो, उसके बाद आपके फ्रेंड्स बनते हैं, आपको जॉब्स मिलती है, and you have a better growth in Canada. That is all I will say.
Sir jobs का ही थोड़ा मैं जानना चाह रहा हूँ आपसे कि जैसे मैं पढ़ रहा हूँ वहाँ पे Canada में, सो कितना टाइम और कितना इजी है जॉब मिलना वहाँ पे, कि जैसे कहते हैं कि यूएस में काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट है अगर आप वहाँ पढ़ रहे हो, यूके में भी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है जॉब लेना, सो सेम है Canada में या थोड़ा आसान है, कैसा है?
Canada कुछ टाइम के लिए अभी रिसेशन पूरे वर्ल्ड में है, थोड़े टाइम के लिए हमें दिख रहा है कि Canada रिसेशन के बीच में है, जॉब्स थोड़ी कम है, but eventually it will be okay. थोड़ा थोड़ा करके ये ठीक हो जाएगा। We are looking around 2024 के बाद ये ठीक हो जाएगा, it will be fine.
अच्छा सर, जैसे हेल्थ केयर की बात चल ही रही है तो अगर अ, किसी के कुछ हेल्थ इश्यूज आ जाते हैं Canada में, उसे डॉक्टर से मिलना है, तो ऐसा कहते हैं ना कि भाई वहाँ मिलने में बहुत टाइम लग जाता है डॉक्टर से, और किसी को किसी स्पेशलिस्ट से मिलना है तो बहुत टाइम लग जाता है एज़ कंपेयर टू इंडिया, ऐसा है क्या?
Right, so मैं आपको इसका आंसर दे सकता हूँ कि पहली बात तो Canada में लोग इल होते नहीं हैं। अगर इल होते भी हैं तो छोटी छोटी चीज़ों के लिए फ्लू हो गया, चार दिन में ठीक हो जाएगा। किसी की सर्जरी होनी है, यस, थोड़ी सी दिक्कत है Canada के अंदर for bigger surgeries, but you have to understand कि जो वो डॉक्टर्स फिर ट्रीट करते हैं, then you don't have a problem. ये भी अच्छी बात है, ठीक है, टाइम लग रहा है, लेकिन जब आपका नंबर आएगा उसके बाद you don't have a problem after that. अभी रिसेंटली मेरे को मेरी जो हम लोग मेरे कोलीग हैं, उनकी ग्रैंड मदर जमाइका से Canada आई। अगर वो जमाइका रह जाती तो शी वॉज फिनिश्ड। उसकी दादी को Canada आई, उसका ट्रीटमेंट हुआ, तीन तीन चार चार सर्जरीज हुई, now she is fine, perfectly fine. So वो जो हेल्थ सिस्टम है, अगर आपको ट्रीटमेंट मिल रही है, you will be fine. थोड़ा डिले है वो, देखो हर कंट्रीज के गुड एंड बैड है।
सर ऐसा है क्यों, ऐसे डीले क्यों है कि डॉक्टर्स या हॉस्पिटल्स कम है, या फिर क्योंकि Canada में इटसेल्फ पॉपुलेशन काफ़ी कम है अगर हम और जगहों से देखें।
राइट, द रियलिटी इज कि एक तो आपके पैसे नहीं लगते, इट्स फ्री।
Health in Canada is total free, आपका कोई पैसा नहीं लगता। आप कंट्री बता दो मुझे जहां आप डॉक्टर को देखने जा रहे हो और आपको पैसे देने नहीं देने पड़ते, ऐसी कोई कंट्री नहीं है। Canada is the one of the country, आपका कोई पैसा नहीं लगना। सो, आप
So do you have to take some insurance for that या फिर कैसे वो प्रोसेस कैसे होता है कि आप, अच्छा,
नहीं नहीं, it's government, गवर्नमेंट की तरफ से फ्री है। गवर्नमेंट हर इलाज for everyone who is a Canadian citizen और परमानेंट रेजिडेंट।
and it is for everyone.
इवन अगर आप वर्क परमिट पे भी हो तो दो जो एम्प्लॉयर्स हैं उन्होंने अपने इंश्योरेंस ले रखे, एम्प्लॉयर ने ले रखे हैं, nothing to do with the employee. Employee को तो ही इज तो वर्किंग विद द एम्प्लॉयर, तो एम्प्लॉयर अपना इंश्योरेंस लेता है। अगर कोई, कोई वर्क पे गिर गया, कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो डब्ल्यू एस आई बी है या हेल्थ इंश्योरेंस है या उनका एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है, वो कवर करता है। अगर बच्चा दो साल तक घर पे रह के नहीं कुछ काम कर पा रहा तो he will be getting salary every month. See, this is the beauty of Canada again. आप मैटरनिटी पे जाते हो, मैटरनिटी पे आपको गवर्नमेंट की तरफ से वो हर महीने आपको पैसा सैलरी आ रही है, नौ महीने दस महीने जो भी टाइम आप चाहते हो, you are getting it. So this is again a beauty and I personally want कि जो बंदा आना चाहता है Canada, come.
सर थोड़ा इसको भी समझते हैं कि अगर हम जैसा कोई आना चाह रहा है जो बिजनेस क्लास है या वर्किंग जॉब क्लास है, जॉब के लिए तो चलो इजी है कि आप अपने डोमेन की वहाँ पर जॉब के लिए अप्रोच करो और अगर आपको मिलती है फिर आप पेपर वर्क कर सकते हो। बट जो लोग बिजनेस में हैं, जिनका यहाँ पे वेल सेटल्ड बिजनेस है, वो चाह रहे हैं कि हमें वहाँ की पीआर मिल जाए, तो वहाँ आके नई जॉब ढूंढनी पड़ेगी, सेम बिजनेस करना पड़ेगा, कैसे आप एक्सेस करते हो कि हम किस एलिजिबिलिटी में वहाँ पे पीआर ले सकते हैं?
Good, great question. So basically अगर कोई मिड फोर्टीज़ में है या मिड फिफ्टीज़ में है और वो Canada मूव करना चाहता है, he is having some problems in India कि वो नहीं मैनेज कर पा रहा, या हेल्थ कंसर्न्स है, या फैमिली बच्चों को उन्होंने बाहर पढ़ाना है, या they want to give a better life, Canada is one of the best option. Government बोलती है कि कोई भी बिजनेसमैन है, एंटरप्रेन्योर है, वो आना चाहते हैं, we our doors are open, आप आएँ, कंट्री में चीज़ों को देखें, हम आपको कंपनी जो आप कंपनी खोलेंगे हम आपको उसी में से वर्क परमिट देंगे, आप अपना बिजनेस चलाओ एंड बिजनेस चला के आप कैनेडियन बंदों को जो भी वहाँ पे लोकल हैं उनको हायर करो, हम आपको उसी के बिहाफ पे फिर पीआर देंगे।
बट आपको फिर एक सर्टेन अमाउंट इन्वेस्ट करना होता है वहाँ पर।
डिपेंड करता है कि आप किस तरह, आप अगर आप कोई ऐसी कंपनी चालू करना चाहते हो जिसमें इन्वेस्टमेंट है ही नहीं, तो you don't have to, you just have to give your proposal. वो कहीं भी किसी भी रेस्टोरेंट पे, किसी भी अच्छी जॉब पे जो वो कर रहा था, अगेन कंडीशन है, आपको वो काम आप कर रहे हो then only you can ask for a job at in Canadian companies. ये ना हो कि बंदा शेफ है और वो बोल रहा है कि जी मुझे क्लीनिंग की जॉब ही दे दो, नो, It should match to the previous job you have done, which is again a good thing, क्योंकि वो अपना जो वो जो तजुर्बा लेके आ रहा है, like if is a Italian pasta maker, वो एक अच्छे टोरंटो में इटालियन रेस्टोरेंट पे वो इटालियन फूड का कुजीन हमें सर्व करेगा, which is a good thing. तो that is why we are happy. Like Canadian immigration has made a system जहां वो कोई चीज़ों को गलत नहीं हो सक, होने देते, वो प्रॉपर रखना चाहते हैं चीज़ों को।
पर सर देखा जाए तो जैसे बिजनेसमैन या कोई भी एंटरप्रेन्योर जाना चाहे, अपना बिजनेस शिफ्ट करना चाहे, तो वो ये ज़रूर देखता है कि टैक्सेशन पॉलिसी क्या है, मेरा कितना पैसा बचेगा अगर मैं वहाँ कंपनी खोलता हूँ, मेरा क्या फ़ायदा होगा। तो वो थोड़ा आप एक्सप्लेन कर सकते हो तो बताओ कि जैसे दुबई के लिए कहते हैं कि बहुत ज़्यादा आपको कम टैक्स देना पड़ता है, वहाँ पे है ही नहीं, तो ऐसा भी कुछ है वहाँ पर?
राइट, Canada का टैक्सेशन थोड़ा ज़्यादा है comparatively to other countries, but मैं as as a me as a immigration consultant, हम लोग we are happy to pay taxes. और अगर आपको टैक्सेस आप दे रहे हो तो आप उसी पे दे रहे हो जो आप बिजनेस कर रहे हो, ठीक है, जो आप लेके आ रहे हो या जो आप खर्चा कर रहे हो उसी पे टैक्स दे रहे हो। And you they also give you benefit out of it. मान लिया मैं अगर मैं टैक्सेशन दे रहा हूँ तो मेरे को रिबेट भी मिलता है। मेरी कंपनी को अगर मुझे कल को कुछ चाहिए, मुझे लोन चाहिए, मुझे अपने बिजनेस को ग्रो करना है, मैं अपने डॉक्यूमेंट्स लेके बैंक जाता हूँ, पाँच मिनट में, five minutes they give me a loan grant तुरंत। उनको पता है कि ये बंदा इतना टैक्स दे रहा है, इतनी सैलरी दे रहा है, इतना इसके खर्चे हैं, पाँच मिनट में grant. They don't ask for collateral कि आप अपना घर के पेपर रख दो, no, you are already approved. So ये तो बहुत अच्छी बात है।
पर सर जैसे ज- कहते हैं कि प्रॉफिट का इंडिया में कि थर्टी परसेंट, तो परसेंटेज के हिसाब से अगर आप बता पाओ तो कि कितना रहता है
परसेंटेज परसेंटेज डिपेंड करता है कि आप सैलरी क्लास में हो या बिजनेस क्लास में हो।
बिजनेस की अगर मैं बात करूँ?
बिजनेस क्लास में बहुत ऐसे ऑप्शंस हैं जहां आपकी सैलरियां कट के, आपके एक्सपेंसेस कट के आप 15 परसेंट से 22 परसेंट, चौबीस परसेंट पे आप रह जाते हो। And again it is is reasonable, क्योंकि then you are enjoying your health benefit, you are enjoying all those benefits, आपके बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं, you are enjoying every every you know benefit of the country.
अच्छा सर, एक क्वेश्चन आ रहा है मेरे माइंड में, ऐसा कहते हैं ना कि Canada की पीआर मिलना बहुत आसान होता है, क्या ऐसा वाकई में है क्या?
नहीं, आई I will not, ये मैं बाई नहीं करूँगा, क्योंकि uh, अगर आप पढ़े लिखे हो, आपके पॉइंट्स बन रहे हैं, आप एक्सपीरियंसेस है आपके, Canada ने एक सिस्टम बना रखा है कि आप अगर उस सिस्टम में क्वालिफाई करते हो तो यस आपको पीआर मिलेगी। अगर आप उस सिस्टम में क्वालिफाई नहीं करते हो तो आप फिर आप कहीं गलत राउट पे जाते हो, विच मैं कभी भी मैं गलत राउट को मैं एंटरटेन नहीं करता, ना हम उन चीज़ों को क्लाइंट को सजेस्ट करते हैं।
तो इसके क्या कंडीशंस हैं?
राइट, सो सबसे पहले वो ये देखते हैं कि बंदे की एज कितनी है, एजुकेशन पार्ट, क्या बंदा हाईली क्वालिफाइड है, उसके बाद एक्सपीरियंस, बंदे ने क्या काम किया है। अगेन जो काम इंडिया में किया है वो काम अगर उसको फिर से Canada में किसी कंपनी के थ्रू मिल रहा है, are they going to support you with L M I A? L M I is a job offer contract जो वहाँ की लोकल कंपनियाँ बाहर के फॉरेन वर्कर्स को देती है उनके काम के काम के वर्क पे कि हाँ वो बंदा कितना अच्छा है। And then your English ability कि आप इंग्लिश में कितने फ्लुएंट हो, आप क्या कैनेडियन इकोनॉमी, कैनेडियन बंदों के साथ उस चीज़ों को मैनेज कर पाओगे। अगर तो वो सब कुछ मैच करता है, you get a point, वो पॉइंट्स बन जाते हैं आपके जहाँ पे आप पीआर के लिए क्वालिफाई कर जाते हो, and we do that application. और हमारे ऑफिस में दो तीन अलग अलग केस वर्कर्स हैं and we have different level of doing it. पहले हम स्क्रीनिंग करते हैं, फिर वो केस वर्कर के पास आता है, फिर वो केस जब फाइनल हो जाता है फिर वो मेरे पास आता है, फिर आई आई असेस it properly, और उसके बाद हम मैं पर्सनली इस फाइलों को अपने से अपडेट करता हूँ।
सर थोड़ी जनरल बात करते हैं, लाइफ कंपेयर करते हैं, क्योंकि आप Canada में रहते हो और आप इंडिया में भी इतने साल रहे हो, थोड़ा डिफरेंस बताओ, आपको क्या फील होता है कि कहाँ ज़्यादा मन लगता है, क्या मतलब कुछ तो इंडिया में भी खासियत है ही ऑफ कोर्स।
आपका मन करता है ये अ, कि भाई अब इंडिया आ जाऊं या इंडिया में ज़्यादा मन लगता है?
सो, मैं कंपेयर नहीं करना चाहता दोनों की लाइफ को। इंडिया की लाइफ इंडिया की जगह पे अपनी अच्छी है, बट Canada में लाइफ, मैं तो I am very much settled in Canada and I love the life of Canada because मेरा मॉर्निंग जो है सुबह छः साढ़े छः बजे शुरू होता है एंड uh, मेरे फ़ोन आने शुरू हो जाते हैं इंडियन ऑफिस से, क्योंकि उन्होंने मुझे रिपोर्ट देनी होती है। एंड then उसके बाद मैं नाइन नाइन थर्टी में ऑफिस पहुंच जाता हूँ। मेरे ऑलरेडी स्केड्यूल बने होते हैं क्लाइंटों के साथ, किससे मिलना है, कभी कोर्ट्स की डेट्स होती है, तो एवरीथिंग is, हमें तो पता भी नहीं चलता कब मॉर्निंग होती है कब रात हो जाती है। It is so, we are so busy and we are happy for that, क्योंकि ultimately we are serving the community, हम अपने लोगों की हेल्प भी कर रहे हैं और मज़ा आता है। मतलब एक बच्चा, एक बंदा जो एक बहुत बड़ी आस लेके आया है कि मैं जिससे मिलने जा रहा हूँ वो मुझे कौन सी डायरेक्शन में लेके जाएगा, is he giving me the right direction और is giving me the wrong direction. मेरे पास बहुत एग्जाम्पल ऐसे आते हैं जो 45 साल का बंदा Canada आया, उसको बाय मिस्टेक उसको स्टूडेंट वीज़ा दे दिया। That doesn't make sense यार। एक बंदा जिसने ऑलरेडी 25 साल पहले पढ़ाई छोड़ दी है, आप उसको फिर स्टडी वीज़ा दे रहे हो, किस लिए? उसका टाइम ख़राब हो रहा है। नहीं। सो पर्सनली मैं भी, मैं अब for my my life I am happy with my Toronto life, हम खुश हैं एंड uh, हमारे लिए सब कुछ ईजी है वहाँ पे, क्योंकि हमने इतने साल लगाए हैं वहाँ पे। हमारी फ्रेंडशिप ऐसी बनी हुई है कि हमें कुछ चाहिए होता है, कभी कोई प्रॉब्लम होती है तो जैसे इंडिया में है वैसे ही Canada में दोस्त ऐसे बने हुए हैं कि हमें किसी चीज़ की दिक्कत नहीं होती।
तो Canada में सर अ, जितने भी इंडियंस हैं उनसे कनेक्शन है या फिर अ, जहाँ जो अंग्रेज़ रहते हैं वहाँ पे उनसे भी आपका जुगाड़ चलता है, क्या सिस्टम है?
सबसे ही uh, हमारी दोस्ती है। मैं I work with Jewish lawyers, I work with other lawyers.
एंड मेरी इंडियन से भी बहुत दोस्ती है। मैक्सिमम काम हमें इंडियन कम्युनिटी से ही मिलता है। मैं मंदिरों से, गुरुद्वाराओं से, मैं हर जगह एसोसिएटेड हूँ एंड मुझे बहुत रेफरल मिलता है वहाँ से, क्योंकि जब बंदा परेशान होता है ना तो फिर मंदिर गुरुद्वारे में ज़रूर जाता है, और जब वहाँ जाता है तो वो जो वहाँ पे जो पंडित होते हैं या गुरुद्वारे में जो ग्रंथी लोग होते हैं वो हमें कांटेक्ट करते हैं कि सर एक हमारे पास एक बच्चा आया है, उसकी हेल्प करनी है। तो हम बोलते हैं उनको भेज दो सर, आप चिंता ना करो, हमारे पास भेज दो। एंड मेरी अपनी प्रैक्टिस में मैं 10% ऐसे भी केसेस करता हूँ जिसमें हम चार्ज नहीं करते, जो मंदिरों से या जैसे बहुत प्रॉब्लम में है, जिनके पास पैसे नहीं हैं, I do pro bono for them. मतलब अगर प्रॉब्लम में है बच्चा, पैसे नहीं है, हम उसकी फ्री में फाइल लगाते हैं और उसमें बड़ा सुकून मिलता है। तो
सर प्रॉब्लम थोड़ी समझते हैं, कैसी कैसी प्रॉब्लम होती है किसी को कि मतलब क्या वो उनको कॉलेज ने निकाल दिया, पैसे नहीं है, ऐसी प्रॉब्लम्स, कैसी प्रॉब्लम्स आती है?
हाँ, आ, हर तरह की प्रॉब्लम है। जैसे कई बच्चे कोई कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू आए होते हैं, वो भी एक बहुत बड़ा ग्रे एरिया है जो कि नहीं होना चाहिए।
क्या होता है सर कॉन्ट्रैक्ट, थोड़ा एक्सप्लेन करोगे?
जैसे मैंने सुना है अभी रिसेंटली, हम लोग तो खैर करते नहीं हैं, लेकिन मैंने सुना है कि बच्चे को आइलेट्स भी वो खुद ही कराते हैं और एजुकेशन पता नहीं कैसे कैसे मैनेज करके वो वीज़ा लगा के बंदे को Canada उतार देते हैं, और उसके बाद वो बच्चा लॉस्ट है क्योंकि उसको उसने कभी पढ़ाई की नहीं, उसको पता नहीं कि कॉलेज में करना क्या है। एंड वो बच्चा जब वो लॉस्ट हो जाता है तो वो या तो अच्छे या फिर बुरे बंदों के पास कहीं ना कहीं जाके मिलता है। अगर तो वो अच्छे कंसल्टेंट लॉयर को मिल जाता है तो उसका रास्ता ईजी हो जाता है, अगर वो गलत बंदे को मिल जाता है तो वो फिर again he is in a problem and eventually फिर गलत हाथों में चला जाता है।
अच्छा सर, Canada में कुछ सिटीज़ है जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो ऐसा भी है कि वहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन होने की वजह से बहुत ज़्यादा क्राइम रेट बढ़ रहा है, तो ऐसा है क्या वाकई में?
हाँ, ये एक कंसर्न है जो कि हम लोग भी फील करते हैं। टोरंटो और वैंकूवर रीजन थोड़ा, क्योंकि हर बंदा चाहता है कि हम ऐसी जगह रहें जहाँ पे ग्रोथ ज़्यादा है, प्रॉब्लम है, बट अब जो स्टूडेंट कम आने लगे हैं तो वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी in coming years, coming months ठीक हो जाएंगी। क्राइम को लेके it is again a concern, but जो Canada की पुलिस है they are very active. ठीक है, गाड़ियाँ चोरी हो रही हैं, हमें पता है गाड़ियाँ चोरी हो रही हैं, but again government is looking at all the aspects कि उसको कैसे क्रैक करना है, वो बंदे पकड़ भी रहे हैं। And we are again secured, हम कैनेडियंस हम सिक्योर्ड हैं क्योंकि वहाँ की पुलिसिंग है स्ट्रॉन्ग, हमारे सीसीटीवी कैमराज लगे हुए हैं एंड सिक्योरिटी ऑफ लाइफ है। ठीक है, क्राइम बढ़ रहा है, उसको पुलिसिंग का काम है, पुलिसिंग करेगी उसको ठीक।
सर वहाँ पे जैसे यूएस में काफ़ी आसानी से आप आर्म्स एंड एम्यूनिशन खरीद सकते हैं और हम काफ़ी सुनते हैं कि यूएस में क्राइम इस वजह से काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है क्योंकि लोग कभी भी कुछ भी फायर हो जाती है, कहीं भी हो जाती है। Canada में कैसे रूल्स है, क्या कोई भी आसानी से ले सकता है?
हाँ, Canada में आर्म्स आप ले सकते हो, but you have to go through a process of taking a licence and then keeping it, और वो हर बंदे को नहीं मिलता। उसका एक प्रोसेस है कि आपको आरसीएमपी क्लियर करनी है, आपको ऐसे बंदे से रेफरेंस लेना होगा जिसके पास ऑलरेडी लाइसेंस है और वो आपको लिख के देगा, तब जाके आपको लाइसेंस मिलता है। एंड रही बात कि क्राइम की, compare to America we are very good. हमें हमारे पास क्राइम उतना नहीं है। ठीक है, कुछ मीडिया में चीज़ें हैं कि I don't know कौन सी मीडिया में, बट मीडिया शो करता है कि क्राइम ज़्यादा है। आई I am okay, मतलब मैं I feel like कि इतना नहीं है जितना कि दिखाया जाता है कई बार।
सर अभी ना सोशल मीडिया पे कुछ वीडियोस भी फ्लोट कर रही हैं कि एक I am not sure अगर आपने देखी है, दो तरह की वीडियोस की मैं बात करूँगा। सबसे पहले क्राइम की बात चल रही है तो मैं उसकी करूँगा कि एक ओल्ड अंकल है, वो दादाजी टाइप है, और उनसे ना एक कपल गाड़ी में कुछ बात कर रहा है, अ, फिर उनका पोता आता है वीडियो बनाता हुआ कि क्या कर रहे हो, गेट आउट फ्रॉम here. और वो जो दूसरे लोग हैं वो भी एशियन ही लग रहे हैं, मतलब I am not sure Indian है, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी है।
चाहे जो मर्जी नेगेटिव चल रहा है, we will still remain positive and that is what Canadian hearts are.
एक सर एक रील और थी मैंने देखी थी कि एक स्टूडेंट था और उसके फेस पे ब्लड था बेसिकली और उसको किसी ने मारा था और और एंड ही वाज सेइंग कि ये मेरे साथ ये ये हुआ है। तो वहाँ पे जो कैनेडियन सिटीजन्स हैं या कुछ भी कह लो, तो वो थोड़ा इंडियंस को लेके कैसे हैं, थोड़े रेसिस्ट है स्टूडेंट्स को लेके कि भाई इनको जॉब्स क्यों मिल रही हैं, ये हमारी कंट्री में आके ग्रो क्यों कर रहे हैं, ऐसा कुछ माइंडसेट है उनका?
नहीं, because Asians को कुछ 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 परसेंटेज मैं बोल सकता हूँ जो जिन्होंने पहले ख़राब हुए हों, कुछ गोरे हैं जिनके घर ख़राब हो गए, बच्चों ने बेसमेंट में ख़राबी कर दी, वो तो वो तो नेगेटिव हो गए होंगे। लेकिन as me as a individual, हम हर कम्युनिटी के साथ रहते हैं, हम we go out, हम लंच करने, डिनर करने, हम उनके पार्टियों में, हम लॉ सोसाइटी के इवेंट्स में जाते हैं, we have good respect. So ठीक है, कुछ प्रॉब्लम्स हुई होंगी किसी को, वो नेगेटिव नैरेटिव चल गया होगा, but again I I don't want to comment on that because her country में प्रॉब्लम है, हर स्टेट में प्रॉब्लम है, हर प्रोविंस में प्रॉब्लम है, हर शहर में प्रॉब्लम्स हैं। So let's focus on being very much positive and help the community. जो बच्चे के साथ बुरा हो गया है, we should help him कि भाई अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम हुई है मिलो, पुलिस है, और वहाँ पे तो इतनी सारी एजेंसीज हैं जो आपको हर चीज़ में मदद करने को तैयार है, अ लॉट।
पुलिस आपको अपनी गाड़ी में बैठा के उस जगह छोड़ के आएगी जिनका वो सेंटर बना हुआ है। इमेजिन अगर आप लॉस्ट हो जाते हो रोड पे, अगर आपके पास दो डॉलर पाँच डॉलर नहीं है घर पहुंचने को, आपके पास फ़ोन है, आप 911 फ़ोन करो, आप उनको बोलो कि it is not an emergency, लेकिन मैं अपना रास्ता भूल गया हूं, मुझे पहुंचना है, मेरे को कोई बंदा नहीं मिल रहा, there will be a help which will be given to you. तो ये देखो, ये चीज़ें हैं जो इंडियन लोगों को नहीं पता और वो एक्सप्लोर नहीं करना चाहते। And our job is to let them know कि that yes there is always a help, but ask for it. If you don't ask, nobody will know. So ask for help and you will get it.
तो सर क्या यही रीज़न है रिवर्स माइग्रेशन का?
रिवर्स माइग्रेशन जो कुछ कुछ एरियाज में हो रही है, उसके पीछे वो खुद बंदे हैं जो रिवर्स माइग्रेशन करा रहे हैं। उनकी एक्सपेक्टेशन है कि हम Canada जाएंगे जी जी तो हम इतने जल्दी अमीर हो जाएंगे। No, you have to work. आपको मेहनत करनी पड़नी है। मेहनत करके जो आप कमाओगे वो आप एंजॉय कर सकते हो। इंडिया में क्या है, वो भेज देते हैं कि जी आप वहां जाओ, आपको इतने पैसे हर महीने बन जाएंगे। No, that's not reality. You have to start from scratch. चाहे डॉक्टर भी यहां से जा रहा है ना, उसको भी स्क्रैच से शुरू करना है अपनी ज़िंदगी। चाहे वो लेबर जा रहा है, उसको भी अपनी स्क्रैच से, हमने भी स्क्रैच से ज़िंदगी अपनी शुरू की। We started our life from scratch and we are happy कि हमने स्क्रैच से ज़िंदगी शुरू करके आज हम इस लेवल पे पहुंचे हैं कि we know the value what we left and what we are having today.
हम्म। तो सर जो आप बता रहे थे कि ग्रांट्स मिलना या गवर्नमेंट से पैसे मिलना, वो कुछ केसेस में होता है, ऐसा नहीं है जिसको कुछ लोग यहाँ से पॉइंट्स के बेसिस पे पीआर लेकर जाते हैं तो उनके लिए स्क्रैच से ही होगा सब कुछ।
Exactly, जो बंदे पीआर लेके जा रहे हैं या किसी भी स्टेटस पे Canada जा रहे हैं, लैंड कर रहे हैं, उनको भी अपनी लाइफ स्क्रैच से ही शुरू करनी है। चाहे वो अपना एंटरप्रेन्योर करें या अपनी सेम फील्ड में जॉब करें या कुछ भी करें, but they have to start from scratch. हाँ, कई बार फैमिली मेंबर्स होते हैं, that is the biggest help. जब फैमिली मेंबर आपका वहाँ Canada में पहले से है, वो उनके रहने की जगह, जॉब की, मैंने देखा है ऐसे जब फैमिली मेंबर्स वहाँ होते हैं तो बहुत हेल्प हो जाती है। And I will always suggest my my जो भी मेरे क्लाइंट्स आते हैं, मैं उनको पूछता हूँ कि आपका कोई फैमिली मेंबर है, कोई दोस्त यार है, ताकि आपको स्टार्टिंग के कुछ दिन के लिए आपको हेल्प मिल सके, which is a very good thing. And again मैं आपकी बात के बीच में ये बोलने लगा हूँ कि हमेशा कोशिश करो कि बंदे अच्छे सुलझे हुए, ना कि गलत बंदे अपने साथ ज्वाइन करो। कीप गुड पीपल जो आपको अच्छी सलाह दे।
हम्म राइट सर, एक और वीडियो जिसकी मैं पहले बात कर रहा था कि बहुत लंबी लाइन लगी है बच्चों की, एक वॉलमार्ट जैसा कुछ स्टोर है जहाँ पर कह रहे हैं कि जॉब्स इतनी है, बच्चे इतनी दूर तक लाइन में खड़े हैं। Why is that happening sir? क्या क्या रीज़न है? क्या स्टूडेंट्स वहाँ पे मैंडेटरी है हर स्टूडेंट को जॉब करना, या क्यों बच्चे, या फिर अनस्किल्ड लेबर ज़्यादा है, क्या रीज़न क्या है?
राइट right. इस लास्ट साल, डेढ़ साल, दो सालों में बच्चा बहुत आ गया और ये रियलिटी है and everybody is facing it, Canadian side भी और इंडियन साइड भी।
इंडियन साइड इसलिए क्योंकि जो बच्चे जा रहे हैं उनको वहाँ कॉलेज प्रॉपरली नहीं हो रहा, रहने की जगह नहीं है, एक एक बेसमेंट में दस दस बारह बारह पंद्रह पंद्रह बच्चे रह रहे हैं, which is not a good thing, वो हेल्दी नहीं है। अगर दो कमरे की बेसमेंट है, ज़्यादा से ज़्यादा दो बंदे या तीन बंदे या मैक्सिमम चार बंदे शेयरिंग बेसिस पे रह सकते हैं। अब वो जो आप देख रहे हो लंबी लंबी लाइनें, वो इतना बच्चा पहुंच गया है कि, और हर बंदे की डिमांड ये है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा काम करूं ताकि अपना लोन रीपे कर सकूं, which is again not good. आपको इमिग्रेशन ने आपको एक सेट टाइम दिया हुआ है कि आप इतने घंटे पढ़ाई करो, इतना काम करो। मेजॉरिटी ऑफ देम, मेजॉरिटी तो नहीं बोलूंगा, लेकिन yes, a good number of people they want to only work, not go to the college, not go to the school, which is not a good thing. आप पढ़ने के लिए Canada आ रहे हो, पढ़ाई करो, पढ़ाई करके अपनी डिग्री या डिप्लोमा जो भी लेना लो, you will get a open work permit. फिर काम करो ना, क्योंकि आपके रेज्यूमे में वो शो होगा कि मैंने ये पढ़ाई की है, and then you are asking for a job, you are not asking for a labour job, you are asking for a skilled job कि हाँ मैंने ये किया है जी, मुझे ये जॉब मिलनी चाहिए, I I can handle this job. And that is again, अगर आप वो जॉब लेते हो, you are paid whatever is written on the contract, not a under table money. So these are the things which the the students, जो भी बच्चा आ रहा है उसको समझना है। ठीक है, प्रॉब्लम हर कंट्री में है, हर बच्चे के पॉकेट में पैसे नहीं है, बड़े मुश्किलात मुश्किलों से वो Canada आया है, बट अगेन आप ऐसी लाइफ भी अपनी ना करो जिसमें आप ज़िंदगी भर रिग्रेट करोगे कि मैंने अपना सारा टाइम वेस्ट कर दिया।
सर ये जो वर्क परमिट मिलता है ये कितनी ड्यूरेशन के लिए होता है अगर मिलता है इंसान को?
सो, डिपेंड करता है कि आप कौन सा, क्योंकि वर्क परमिट भी बहुत तरह के हैं। एक वर्क परमिट मिलता है पीजीडब्ल्यूपी, जो कि आप स्टडी के बाद आपको मिलता है, गवर्नमेंट की तरफ से फ्री मिलता है। अगर आपने एक साल की पढ़ाई की है तो एक साल का मिलेगा, दो साल की पढ़ाई की तो तीन साल का मिलेगा। हम आइडियली अपने स्टूडेंट्स को बोलते हैं कि दो साल की एजुकेशन कम से कम लेके आओ ताकि आपके पास टाइम हो।
अच्छा सर, एक क्वेश्चन आ रहा है मेरे माइंड में कि अब जैसे मान लो मेरी पढ़ाई भी हो गई है, मेरे पॉइंट्स भी पूरे हो गए हैं, अब मुझे अ, अपनी पीआर लगवानी है वहाँ पे, तो कितना खर्चा उसमें आ जाता है और कितना टाइम लगता है टोटल?
सो, मेरी ऑफिस जो है, हमारे पर्सनली मैं जो है लुकिंग एट अ स्टूडेंट, उन मुझे पता है कि वो बड़े हार्ड टाइम करके आया है, पीजीडब्ल्यूपी पे एक्सपीरियंस गेन किया है। हम रीजनेबली पीआर की फाइल जो है between twenty five hundred dollars to thirty five hundred dollars रखते हैं, एंड वो भी ईजी इंस्टॉलमेंट में, तीन तीन ईजी इंस्टॉलमेंट में रखते हैं ताकि बच्चा जो है हमें पे कर सके। एंड अगर वो फिर भी बोलता है कि नहीं हम नहीं पे कर सकते, तो वी डू हेल्प देम जितना हो सकता है। कई बार स्पाउसेस उसका काम नहीं करते हैं, सिंगल है, we again go low and उनकी हेल्प करते हैं, and we try to help them in a way कि उसकी पीआर हो जाए। मतलब वी टेल देम टू कि आप ये डॉक्यूमेंट्स अपने अपने एम्प्लॉयर से, अपने जो टैक्सेशन है, पे स्टफ है, प्रॉपरली आईलेट्स का स्कोर बढ़ाओ अपना, दैट इज़ मस्ट. आज के डेट में बच्चों की पीआर इसलिए नहीं हो पा रही क्योंकि वो या तो पढ़ना नहीं चाह रहे थे, आईलेट्स का स्कोर बढ़ाना नहीं चाह रहे थे। तो आई टेल माई क्लाइंट्स कि अगर आईलेट्स नहीं हो रही, फ्रेंच करो, Canada इस समय फ्रेंच को बहुत प्रमोट कर रही है। And I tell all my clients, जितने भी क्लाइंट्स मेरे पास अब ऑफिस आ रहे हैं, कि try and start learning French, क्योंकि फ्रेंच के अलग से पॉइंट हैं और वो फ्रेंच के पॉइंट्स आपको पीआर दिलाने में ज़्यादा हेल्पफुल हैं।
ओके सर, एक चीज़ और बताओ, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि बाहर जाके किसी गोरी से शादी कर लेंगे तो पीआर इजी <laughs> हो जाएगी। थोड़े उससे रिगार्डिंग रूल्स बताओ जो यंगस्टर्स ये तरीके अपनाते हैं।
नहीं नहीं, I I am not gonna support that.
नहीं सपोर्ट नहीं, मतलब आप रूल्स बता दो।
पर ये पॉसिबल तो है, पॉसिबल है।
पॉसिबिलिटी है, लोग करते हैं एंड हम उनकी बहुत फाइलें लगाते हैं। हमारे पास, मैं ऑफिस में छः से आठ फाइलें महीने में लगाता हूँ, but I we also vet, हम हम चेक करते हैं कि ये जेन्युइन मैरिज है, ये सब कुछ। हम we don't like to do fake things. हम क्लाइंट को, दोनों पार्टीज को बैठा के we get written consent कि ये सब कुछ जेन्युइन है, डॉक्यूमेंटेशन इन इन प्रॉपर है, फिर हम उसके बाद उनकी फाइल तैयार करते हैं और फिर फाइल लगाते हैं। एंड this is good. अगर कोई बंदा उसकी जेन्युइन रिलेशनशिप है, Canada is is happy to do that. अगर एक गोरा अगर इंडियन के साथ शादी कर रहा है, there is no problem, it is normal. बहुत लोग Canada से इंडिया आते हैं, शादी करते हैं, they get the good choices, वापस आते हैं, हम उनकी फाइल लगाते हैं, छः आठ महीने में वो Canada से इंडिया से Canada पीआर पे फ्लाई करते हैं, that is good. और वो अपनी जर्नी उनके साथ Canada में फिर नई जर्नी स्टार्ट करते हैं।
But sir what are the rules in that case? कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस है कि आपको इतना टाइम रिलेशनशिप को हो जाना चाहिए या इतने टाइम की मैरिज हो जानी चाहिए?
uh, नहीं, इसको इसके अंदर ये है कि अगर किसी की जेन्युइननेस रिलेशनशिप में है, जिस ऑफिसर के पास वो फाइल जा रही है, he will understand it. They are very sharp, they are very smart. हम लोग सोचते हैं कि हम ही स्मार्ट है, नहीं। The officer who is checking your file, he can vet it very well कि ये जेन्युइननेस है या नहीं है। लाइक like, हम लोग आपकी चैट, जो क्लाइंट होता है उन दोनों पार्टीज की चैट लगाते हैं, वो चैट पढ़ते हैं ऑफिसर्स, जो स्टोरी बनती है उनकी एक स्टोरी बनती है प्रॉपर कि हम कब मिले, कैसे हमारा इंटरेक्शन हुआ, हम कब उसके बाद हम चैटिंग शुरू कर दिया या जो भी है, वो प्रॉपर चैट पढ़ते हैं ऑफिसर, चाहे उनके पास तीन मिनट ही हो या दस मिनट हो, but they evaluate your file in a way कि उनके हाथ से कोई गलत ना हो जाए, क्योंकि अ कैनेडियन सिटीजन और a permanent resident will get impacted. अगर आज भगवान ना करे उसकी फाइल रिफ्यूज हो जाती है उस लड़के की या लड़की की, तो who is gonna get impacted? Both the parties, Canadian citizen भी और इंडियन सिटीजन भी। तो they don't want to get into that stress, क्योंकि उसके बाद अगर ये रिफ्यूजल आ जाती है तो people like us, consultants, lawyers, we can go to different level of immigration and challenge that decision. Yes, कि this file holds a merit, आप इस तरह से रिफ्यूज कर रहे हो, we will go for judicial review. हम उस चीज को चैलेंज कर सकते हैं कोर्ट में जाके कि हमारे साथ ऐसा हुआ था रिसेंटली, एक केस था हमारे पास जब एक छोटे से क्वेश्चन की वजह से जो एम्बेसी है न्यू दिल्ली में, उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। उसने क्लाइंट से पूछा कि आप नॉन वेजिटेरियन हो और वेजिटेरियन हो, तो उसने बोल दिया कुछ कि मैं हूँ नहीं हूँ, उस पर रिफ्यूज़ कर दिया। We contested that application and we got it done. हम वो केस जीत के आए थे and it was a good thing for us कि हमने वो हाई प्रोफाइल केस था and we won it.
Sir जैसे Canada के लिए कहा जाता है कि one of the coldest country है, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है वहाँ पे रहना। सो मैं जानना चाह रहा हूँ कि what are the good cities जहाँ पे हम ऑप्शन देख सकते हैं रहने के लिए, जगह जहाँ पे हम जहाँ पे ज़्यादा ठंड नहीं होती, वो थोड़ा बताओ आप।
Well, मैं तो टोरंटो ही रहता हूँ, मेरे लिए तो वो मेरे लिए तो बहुत अच्छा है क्योंकि हाफ द टाइम और मतलब चार महीने पाँच महीने ठंड होती है, बट उस ठंड का भी एक अलग मज़ा है। I find it it to be happening, it's good for me, क्योंकि जब आप एक टाइम पे रहने लगते हो ना तो आपको फिर वो वो स्नो स्नो नहीं लगती, फिर वो आपको लगता है फ्रेंडली है, ये ये टाइम से आएगी, अपना शहर क्लीन करेगी और फिर चली जाएगी। तो we look it into that thing. And Vancouver is another good place to live. People are migrating a lot Vancouver क्योंकि वहाँ ठंड कम पड़ती है। अभी कुछ टाइम से वैंकूवर में भी ठंड ज़्यादा होने लगी है।
क्या लोएस्ट टेम्परेचर क्या रहता है?
डिपेंड uh, करता है, वैसे 18 डिग्री से लेके 24, 25, 28 तक रहता है। अगर आप कोल्ड को देख रहे हो तो माइनस ट्वेंटी भी जाता है।
अच्छा।
टोरंटो माइनस थर्टी एट भी देखा है हमने।
अच्छा।
हाँ, लेकिन एक दो दिन उसमें ऐसे होते हैं उस पूरे सीजन में, चार महीने में, जब वो आइसी हो जाता है, ब्लैक आइस, उस दिन गाड़ियां स्किप करती है। जो आप देखते हो ना कई बार वीडियो कि गाड़ी गाड़ी में जाके लग गई, वो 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 बैड डेज है जिसमें हम लोग भी अवॉइड करते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
एंड Canada के अंदर एडवाइजरी इशू होती है कि आज ये ब्लैक आइस है, प्लीज़ do not drive. वहाँ हर चीज़ का एक सिस्टम बना हुआ है। पुलिस, स्नो गिर रही होती है टाइम से, आपको फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप ही आएंगे, स्नो डालते रहेंगे, क्लीन होता रहेगा सर।
और अपनी गाड़ी से आपको खुद को ही स्नो साफ करनी है, वो कोई करने नहीं आएगा।
वो तो अपने घर के बाहर की तो देखो आपको खुद करनी पड़ेगी। आपके आपकी गाड़ी पे स्नो है, आपको क्लीन करके अपना एरिया भी साफ रखना है, अपनी गाड़ी भी साफ रखनी है, which is a good thing. Give them a respect, a respect more than your respect is, you will see that she will feel better. And that is how Canadians are looking at us कि if we give respect to Indian people, they will give us double the respect. That is why we are valued.
तो सर आपने टोरंटो बोला, वैंकूवर बोला, और और कौन से ऑप्शंस हैं?
अल्बर्टा सुंदर है, मॉन्ट्रियल सुंदर है, <coughs> मैंने सारे शहर देखे हैं, एडमिंटन देखा है, कैलगरी देखा है, सब सुंदर है। मतलब आप कोई भी शहर चले जाओ, every every town has his own name. किसी ना किसी चीज़ के लिए उस, उसकी उसकी सुंदरता के लिए वो फेमस है। एक टोरंटो से डेढ़ घंटे की दूरी पे एक छोटा सा टाउन है, आप कभी जब छोटे होगे तो आप सेंट थॉमस एक ट्रेन चलती थी, याद है? मुझे नहीं पता था।
Saint Thomas एक ट्रेन, जहाँ से ट्रेन चलती है वो वो उस शहर के उस नाम पे शहर बनाया गया है। And most of the people are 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 Canadian and I own a property there. तो जब मैं वहाँ जाता हूँ तो आई फील सो लाइक मुझे अपना बचपना याद आता है कि हम वो सेंट थॉमस की ट्रेन देखते थे। तो देखो वो कहाँ से कहाँ चीज़ें रिलेट होती हैं। तो that's a good thing.
But अभी जैसे ओवर क्राउडेड हो गई है टोरंटो, और तो लोग कहाँ प्लान करें, कहाँ की यूनिवर्सिटीज़ और कहाँ कौन से शहर टारगेट करने चाहिए जहाँ रहना भी इजी है और इजीली उनको वो मिल जाएगी पीआर भी।
सो बहुत लोग बहुत लोग जो हैं वो टोरंटो और वैंकूवर ही मूव करना चाहते हैं बिकॉज कोई ना कोई रिश्तेदार है, एक्सेसिबिलिटी है, जॉब्स ज़्यादा हैं। But I would I would suggest my my people कि आप वो देखो जो आपके लिए बेस्ट है in terms of getting your education and then your your job, और उसके बाद फिर आप कहीं भी मूव कर जाओ। एक बार आपकी पीआर हो जाए फिर आप कहीं भी मूव कर जाओ। Government has no problem. See again government बोलती है कि आप लॉ में रह के काम करो, कोई भी लॉ को ब्रेक ना करो, and they are happy to help everyone.
Lovely sir, awesome, मजा आ गया सर।
Lovely sir, मज़ा आ गया। And I am sure audience को कितना कुछ आज सीखने को मिला होगा इस पॉडकास्ट से। तो गाइज अगर आप प्लान कर रहे हो एक बेटर लाइफ, आपको लगता है इंडिया के बाहर आपको मिल सकती है, तो Canada हो सकता है वो आपके लिए सही जगह हो, और उसके लिए sir might be the right person. तो इनसे जुड़ने के लिए अगर आपकी और कोई क्वेरीज है तो सर का इंस्टाग्राम डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है, और सारी जुड़ी हुई डिटेल्स इनकी कंपनी की, इनके दिल्ली ऑफिस की, इंडिया ऑफिस की, Canada ऑफिस की मौजूद है डिस्क्रिप्शन में। अगर आप कहीं भी किसी और कंट्री से भी देख रहे हो और आप Canada मूव इन करना चाहते हो तो डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, आप ज़रूर इनको रीच आउट कर सकते हैं। और सर जाते जाते आप कुछ कहना चाहते हैं?
Um, नहीं, I am I am thankful to you guys a lot. It was pleasure, it was first podcast I have done and मुझे तो खुद भी बहुत अच्छा लग रहा है मिलके आप लोगों से। And I would like to tell my audience कि आप मिलो, आप कम एंड सी मी। अगर आप नहीं मिल सकते हो contact me on my phone, मेरे India office, Canada office, have a Zoom call with me, we don't charge anything. And मिलने के बाद आपको पता चलेगा कि yes we can connect you and we want to connect you with the right path जो आपके लिए होना चाहिए। एंड uh, आप मिल के बात करके फिर आपको लगेगा कि yes if you are finding it suitable then let's we will sit down, will talk. मेरे पास आप जितने मर्जी मीटिंग करो, we don't charge anything. And thank you so much guys.
Awesome दोस्तों, मिलते हैं।
आ, सब मिलते हैं दोस्तों, सर की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। हमारे चैनल को भी लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। कोई भी आपका दोस्त यार फैमिली मेम्बर Canada में है, स्ट्रगल कर रहा है या यहाँ से जाना चाहता है तो उन तक ये वीडियो पहुँचा दो। और हम ऐसे ही आपके लिए मज़ेदार पॉडकास्ट लाते रहेंगे, काम की चीज़ें लाते रहेंगे। हम मिलते हैं आपसे नए पॉडकास्ट में। Till then bye bye, take care, जय श्री राम।
Bye bye, जय श्री राम।
जय श्री राम, thank you.